सो हे गाईस गुड मॉर्णिंग एन वेलकम पैक इन आवर न्यू वीडियो तो आई होप कि सभी लोग सवस्तर अमस्तोंगे और आगे भी ऐसी रहेंगे तो गाईस वैसे तो 10 मार्च की दिन मारा एडवान्स सर्वर उपन होने वाला था लेकिन दोस्तों गरेने वालोंने 9 मा और दोस्तों यहां पर बात करेंगे कि हमारा जो ओवी 39 अपडेट आने वाल है क्या इसके अंदर हमारी ओल्ड फ्री फैर की चीज़े है वो भी यहां पर एडवान्स अर्वर के ओपर आई हुई है या फिर नहीं आई हुई है तो वीडियो जो काफे इंपोटेंट है सब स चेंज हो रहा है और इसके अंदर आपको फायर्वाल एफेक्ट देखने को मिलता है दूसरी जो चीज़े दोस्तों वह है AC80 काफी लिजांडरी AC80 की जो इसकी नहीं होगी और इसके अंदर जो एनिमेशन है वो और भी ज़्यादा खतरनाग है हाला कि अब इसके जो एट्र यह भी आपको OP39 अपडेट के बाद हमारी जो न्यू हाइपर बुक आएगी जिसका नाम रहेगा Immortal हाइपर बुक तो इसके अंदर आपको एक कटाने स्किन देखने को मिलेगी तो यह भी काफी डेंजरस लुक है यहाँ पर लग रहा है इसका काफी खतरनाग एनिमेशन इ या फिर इसके अंदर जो खतरनाग वाला effect है वो आपको देखने को मिलना होगा तो इस बार की दोस्तों जो Hyperbook है उसका color तो change हो रहा है बढ़ हाँ इसके अंदर जो effect है वो बार-बार change हो रहे है इसके बाद दोस्तों जो दूसरी glue wall की skin है वो आप देख सकते हैं यह blue color की र या Hyperbook, जो कि update के बाद आने वाल है, अब इसकी जो date वगेरा हो, क्या रहने वाली है, वो मैं आपको update आने के बाद बता दूँगा, इसके लाओ दोस्तों बात करते हैं हमारे game के उपर आने वाले new character के बारे में, तो new character का नाम है दोस्तों Orion, तो आप देख सकते हैं हमारा जो Orion करेक्टर है, वो update के बाद आने वाल है, अब इसकी जो ability है, वो मैं आपको simple तरीके से समझा देता हूँ, तो जैसी दोस्तों आप इस character को यूज करोगे, तो यह active ability वाला character होने वाला है, यानि कि इसकी जो ability है, वो active होने वाली है, तो आप दोस्तों map के ओपर देख सकते हैं जब भी आपको कोई enemy मारेगा, तो आप जैसी कोई enemy मारेगा, तो आप जैसी इसका active skill का button को यूज करोगे, तो आप एक red color का जो गोला हो बनके आ जाओगे, मतलब इस तरह का आपको एक गोला type का यहाँ पर दिख रहा होगा, और जैसी आप गोला बनोगे, तो सामने आले enemy को सबसे वहले तो 30 का जो damage हो पड़ेगा, यानि कि जैसी दोस्तों आप अपनी ability को use करोगे, तो सामने आले enemy को सबसे वहले 30 का जो damage हो यहाँ पर लगेगा, और उसके बाद दोस्तों आप थोड़ी देर के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि high type का हो जाओगे, और जब रहोगे तो आपको तब enemy कोई भी fire नहीं मार पाएगा, मतलब थोड़ी देर आप safe रहोगे, तो मतलब यह इसकी ability रहने वाली है, ज्यादा कोई खास ability नहीं है, आपको clear कर दूँ, जैसे ही आप मतलब अपनी ability को use करते हैं, तो सामने आले enemy को 30 का damage पड़ेगा, यह कासी EP है, वो यहाँ पर 60 होनी चीए, यानि कि दोस्तों आपको यहाँ पर EP रखनी पड़ेगी, तब ही आप इसकी ability है, उसको use कर पाओगे, तो इसके लिए दोस्तों आपको जो cactus pet है, वो रखना ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि cactus pet यहाँ पर एक जगयों को खड़े होके, 100 EP हम समने आले एनिमी को 30 का जो damage पड़ता है, वो कहीं न कहीं गेम चेंजिंग रहने वाले है, या फिर यह कहीं न कहीं फायदे मंदी रहने वाले है, बाकि ज्यादा कोई खास ability मुझे लगी नहीं, तो आप लोग दोस्तों बताने की एक जो character हो आपको कैसा लगा, बाकि दोस् कंप्लेट करने के बल्ले में, जो हमारा elite अलवार हो है, वो यहाँ पे बिल्कुल free में मिलेगा, इसके बाद दोस्तों update के अंदर हमारा जो यह जो new animation वो add कर दिया गया है, तो यह जो archiveral animation है, जो की EO G18 की theme को परवेश्ड है, आप लोग देख सकते हैं कि यह जो animation है, वो ह काफी अदर OP लग रही है, और इसका जो animation है, फिर इसका जो look वगएरा हो काफी अच्छा है, हाला कि दोस्तों इसके अंदर जो attributes है, वो अभी add नहीं किये गए, तो attributes है जैसी add हो जाएंगे, मैं आपको दुबारा से दिखा दूँगा, इसके लाओ दोस्तों एक backpack की skin भी आ जैसे कि इस वाले animation के अंदर अपने को जो हमना devil में cry 5 का event आया था, उसकी theme के उपर एक look changer remote रखा गया था, तो वैसी दोस्तों OP 39 अपडेट के अंदर भी आपको एक नया look changer remote देखने को मिलने वाल है, तो देख सकते हैं को जिस तरका नया look changer remote रहेगा, अभी इसका जो animation है, कि काफी यदा खतरनाक रहने वाल है, तो यह जो नया look changer remote है, अगर यह हमारे game को पर आता है, तो क्या आप इसको purchase करना पसंद करोगे या फर नहीं, बांकि मलब काफी साही remote है, अब जैसी इसका full review आ जाएगा, मैं आपको दुबारा से दिखा दूँगा, बांकि दोस्तों बात करते हैं हमारे यहाँ पे, यह गंस के बारे में, तो आपको दोस्तों बता दूँ कि अभी जो advanced server हो आपको कैसे मिलेगा, तो advanced server अभी दो बज़े से start हो जाएगा, जो अपनी official website है, वहाँ से आप इसको download कर सकते हैं, हाला कि दोस्तों अगर download नहीं होता है, तो मैं आप आपको डिरेक्टर डाउनलोड लिंग का अपने टेलिग्राम चैनल के ओपर दे दूँगा, तो आप जोईन कर लेना, अभी यह तो आप टाइम है start होने में, क्योंकि जो कल हमारा start हुआ था, वो हमारे कुछ पार्टनर प्रोग्राम के बंदे और जो खास-कास हैं, इन लो जी यहां दोस्तो Evo Scar की जो दूसरी स्कीन है, एक तो अपनी मेगलाडोन वाली है, और जो दूसरी स्कीन है दोस्तो वो आने वाली है, कुछ इस तरह की स्कीन आपको देखने को मिल जाएगी, यह इसके लेवल 7 का लूक रहने वाल है, तो लेवल 7 का जो लूक है वो काफी एदा O.P. है काफी भर-भर के जो एनिमेशन है वो इसके अंदर डाला गया है तो यह अपनी जो फर्ष्ट E.O.G. रहने वाली है जो कि आपको O.P. 39 के बाद देखने को मिलेगी इसके बाद दोस्तो जो दूसरी E.O.C. 80 की स्किन तो E.O.C. 80 की स्किन भी देख सकते हैं कि हमा E.O.G. 18 के भी जो लेवल 7 का लूक है वो दोस्तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह की जो E.O.G. 18 की स्किन है वो आपको अपडेट के बाद देखने को मिल जाएगी और इसका भी दोस्तो अभी जो फुल लूक है यानि कि इसका जो इमोर्ट वगरा है या फिर इसके तो आप दोस्तों कमेंड करके बताना कि आपको क्या लगते हैं कौन सी E.O.G. सबसे फश्ट में देगा एसकी स्किन देगा जी अठारा देगा या फिर हमारी जो स्कार 2.0 की स्किन है वो यहाँ पर देने वाल है बाकी दोस्तों मनलग गरेने वाले बताने कौन से नसा करके बैठे हैं भाई 3-4 तर E.O.G. बना रहे हैं और E.O.G. यहाँ पर अभी एक भी नहीं दे रहे हैं और देखते हैं सीन जो भी सीन निकल के आता है बाकी मैं अभी इसके बारे में ज्यादा नहीं बता रहा हूं क्यूकि मैं E.O.G. के रिगार्डिंग एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं तो आप उस वीडियो को देख लेना मैं आपको डिटेल में समझा दूँगा तो अभी दोस्तों वीडियो के अंतर इतना ही वीडियो को लाइक और चेंगो स्काइब जूसर जरू करें